नमस्कार, मैं हूं Konark Bajaj और आप देख रहे हैं the Opinion. इस video में आपसे स्वास्थ्य व्यवस्था के बारे में बात करने आया हूं, Indian health care system के बारे में बात करने आया हूं। तो आगे चलें उससे पहले कोरोना वायरस के कुछ आंकड़े जान लेते हैं देश में। कोरोना वायरस के आंकड़े देश में 79,000 को क्रॉस कर चुके हैं, जिसमें से 25,000 लोग ठीक होके घर जा चुके हैं, 50,000 लोग अभी भी अस्पतालों में हैं और करीबन 2,600 लोगों की जान चली गई है। लेकिन आंकड़ा बढ़ता हुआ देखकर भी देश में लॉकडाउन को ढील दी जा रही है। उसके पीछे वजह यह है कि लोग भुखमरी से ना मर जाएं कोरोना वायरस से ज़्यादा, इस वजह से लॉकडाउन में ढील मिल रही है। लेकिन डर अभी भी है कि केसेस बढ़ेंगे और आने वाले समय में केसेस काफ़ी तेज़ी से बढ़ेंगे। तो इसलिए हमें ये जानना ज़रूरी है कि क्या हम इससे लड़ने के लिए तैयार हैं, क्या हमारे हॉस्पिटल इससे लड़ने के लिए तैयार हैं, क्या हमारे पास इतने वेंटिलेटर हैं, क्या हमारे पास इतने Hospitals हैं, क्या हमारे पास इतने Hospital beds हैं और क्या हमारे पास इतनी लोगों के लिए ऑक्सीजन मशीन है कि हम लोगों को ठीक रख सकें, केसेस बढ़ने के बाद भी हमारा सिस्टम फेल ना हो। तो यही सब जानने के लिए आइए आगे बढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं Hospital बेड से। पहले अगर उसकी बात करी जाए कि देश में कितने अस्पताल हैं, तो देश में अभी करीबन 69,265 Hospitals हैं, जिसमें से पब्लिक सेक्टर में मतलब सरकारी अस्पताल 25,778 हैं और प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो 43,487 है। यानी कि करीबन 19,500 लोगों के लिए एक Hospital है, साढ़े उन्नीस हजार लोगों के लिए सिर्फ एक अस्पताल। अब इससे थोड़ा आगे बढ़ते हैं क्योंकि इससे चीज़ें ज़्यादा क्लियर नहीं हुई। क्लियर कब होगी? जब हम बेड के बारे में बात करेंगे, वेंटिलेटर के बारे में बात करेंगे। तो अगर Hospital बेड की बात करें तो देश में eighteen lakhs ninety nine thousand two hundred twenty eight hospital में बेड्स हैं, जिसमें से पब्लिक सेक्टर में seven lakh thirteen thousand nine hundred eighty six, private sector की बात करें तो eleven lakhs eighty five thousand and two hundred forty two. तो करीबन 710 लोगों के लिए एक बेड है देश में। अगर वही हज़ार जनों का कैलकुलेशन लगाएं तो पर, पर हज़ार की पॉपुलेशन के हिसाब से हज़ार लोगों पे 1.3 बेड है। इसमें एक बात यह कि डब्ल्यू एच ओ क्या रिकमेंड करता है कि पॉपुलेशन के हिसाब से आपके पास कितने बेड होने चाहिए, Hospital बेड कितने होने चाहिए। तो डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक अपने पास कम से कम 1000 की पॉपुलेशन पे 5 बेड होना ज़रूरी है अगर आपको अच्छा health care system बना के रखना है तो। लेकिन हमारे पास 1.3 बेड है हज़ार लोगों की पॉपुलेशन के लिए, यानी एक बेड है 710 लोगों के लिए, और वो भी तब है जब हम Private Hospital को भी इसमें गिने। लेकिन प्राइवेट हॉस्पिटलों का हाल अभी हम देख रहे हैं, प्राइवेट Hospitals में क्या हालत है लोगों की, क्या हालत से मतलब हालत तो बदतर गवर्नमेंट सरकारी अस्पतालों में ही है, इसलिए लोग Private Hospital प्रेफर करते हैं।
या प्राइवेट क्लिनिक प्रेफर करते हैं, क्योंकि सरकारी अस्पताल, सरकारी ढांचा हमारे देश में बहुत कमज़ोर है। लेकिन अगर हम सिर्फ सरकारी हॉस्पिटल की बात करें तो 0.55 बेड एक हज़ार जनों की पॉपुलेशन पे, 2000 लोगों पे एक पलंग हॉस्पिटल में, तो ये कुछ आंकड़ा है। लेकिन क्या हमारे पास सरकारी मजबूत होने चाहिए या प्राइवेट मजबूत होने चाहिए? कौन से हॉस्पिटल देश में ज़्यादा मजबूत होने चाहिए? ये जो भी हालात बने, कोरोना वायरस आया, देश में, दुनिया में महामारी फैली, तो हमने देखा हमारे देश में किस तरीके से प्राइवेट हॉस्पिटल छोड़ छोड़ के भागने लगे। न जाने कितने प्राइवेट हॉस्पिटलों ने अपना काम करना बंद कर दिया, प्राइवेट हॉस्पिटल में डॉक्टर्स घर चले गए, उन्होंने उन्होंने पेशेंट्स को देखना बंद कर दिया, कई हॉस्पिटल्स ने अपने पेशेंट्स को डिस्चार्ज करना चालू कर दिया। तो जिस तरह के हालात बन गए उस तरीके से बाकी लोग जिनको कोरोना वायरस नहीं भी था, जो किसी और बीमारी से लड़ रहे थे, उनके पास जगह नहीं बची खुद को दिखाने की। कई लोगों की इसमें जान चली गई, कई जगह पर प्रेग्नेंट औरत की डेथ हो गई, कई जगह पर प्रेग्नेंट औरत बच गई लेकिन उसके बच्चा जो उनके पेट में था उसकी डेथ हो गई। यहाँ तक कि एक ऐसा एग्जाम्पल भी आया कि एक प्रेग्नेंट औरत अपने बूढ़े पिता को लेकर स्कूटी पे जगह जगह अलग अलग हॉस्पिटल में घूमती रही और हॉस्पिटल वाले उनको देखने से मना करते रहे। तो ये ऐसा कुछ सिनेरियो बन गया था हमारे देश में हॉस्पिटल्स का। तब हमें पता चला कि हमारा ये ढांचा, अस्पतालों का ढांचा, स्वास्थ्य व्यवस्था का ढांचा कितना हिला हुआ है, कितना चरमरा गया है। शायद हमें यह अंदाज़ा पहले भी था, लेकिन ये बात हमें पूरी तरीके से समझ में इसलिए नहीं आई क्योंकि तब तक हमारे पास प्राइवेट हॉस्पिटल थे, जान को खतरा था तो कोई देखने को था। अब हमें तब समझ में आया कि हमारे सरकारी अस्पताल इतने कम हैं और प्राइवेट अस्पताल इस समय पे भगने लगे हैं। वैसे तो गवर्नमेंट ऐसे टाइम पे प्राइवेट हॉस्पिटल्स को टेक ओवर कर सकती है और ऐसा कई स्टेट्स में हुआ भी है, जैसे कि केरला या कई और स्टेट्स में ऐसा हुआ है कि वहाँ प्राइवेट हॉस्पिटल को धीरे धीरे टेक ओवर करना चालू करा हो। दिल्ली गवर्नमेंट ने इस पर पूरा प्लान बनाया था कि किस तरीके से वो केसेस बढ़ते जाएंगे तो वो आगे आने वाले समय पे कुछ प्राइवेट हॉस्पिटल्स को टेक ओवर करते जाएंगे Covid-19 के पेशेंट्स देखने के लिए। फिलहाल में सेंट्रल गवर्नमेंट ने Covid-19 के चलते करीबन साढ़े तीन हज़ार कोविड, कोविड केयर सेंटर बनाए हैं, जिसमें करीबन साढ़े तीन लाख बेड ऐड हुए हैं। मतलब साढ़े तीन लाख बेड सरकारी अस्पतालों में और जुड़ गए हैं, तो आप मान लीजिए करीबन 11 लाख ये आंकड़ा पहुंचा है। मतलब अभी तक इस देश में 135 करोड़ की आबादी में अभी आज की डेट तक करीबन 11 लाख सरकारी अस्पताल में बेड हैं। तो अब हम इससे आगे चल के आईसीयू बेड पर आते हैं। तो इस देश में आईसीयू बेड की संख्या है 94,961, यानी कि पब्लिक सेक्टर में करीबन 36,000 आईसीयू बेड हैं और प्राइवेट सेक्टर में 60,000। वहीं अगर आप वेंटिलेटर की बात करें तो हमारे देश में टोटल 50,000 वेंटिलेटर भी नहीं है, जिसमें पब्लिक सेक्टर में 18,000 और प्राइवेट सेक्टर में 30,000 वेंटिलेटर हैं।
अगर पॉपुलेशन के हिसाब से देखा जाए तो हमारे यहाँ पे एक लाख जनों की पॉपुलेशन पे 3.5 वेंटिलेटर है। वहीं अमेरिका की बात करें तो वहाँ पे 35 वेंटिलेटर हैं वन लाख की पॉपुलेशन पे। तो इटली की बात करें तो वहाँ पे 12.5 और अगर चाइना की बात करें तो वहाँ पे 3.6। तो चाइना में इतने कम कैसे हैं? चाइना में इतने कम इसलिए है क्योंकि उसका हाल भी इंडिया की तरह ही है। चाइना का भी health care system चरमराया हुआ है। वहाँ भी Rural एरिया में और Urban एरिया में वैसा ही health care में अंतर है जैसे इंडिया में है। जैसे इंडिया में Rural एरियाज में health care system की हालत काफ़ी ख़राब है। सरकार के हिसाब से 2.33% केसेस में आईसीयू की ज़रूरत पड़ रही है और 0.41 केसेस में वेंटिलेटर की, 1.8% केसेस में ऑक्सीजन की। पहले तो एक चीज़ पे गौर करें कि इसका ट्रांसमिशन रेट बहुत तेज़ है, फैलता काफ़ी जल्दी है, लेकिन ऐसा नहीं है कि जिसको हो जाएगा उसी को उसी को जान का खतरा है, हर इंसान को जान का खतरा है, ऐसा नहीं है, क्योंकि इसका मॉर्टेलिटी रेट, फैटिलिटी रेट 3.2% है। यानी अगर ये 100 लोगों को होता है तो उसमें से तीन लोगों की या मैक्सिमम चार लोगों की जान जाने की आशंका है। अगर इसको और गौर से देखा जाए तो अगर Covid-19 ये कोरोना वायरस हज़ार लोगों को हो रहा है तो उसमें से हज़ार में से चार लोगों चार लोगों को वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ रही है और करीबन तेईस लोगों को आईसीयू बेड की। लेकिन अभी ये नहीं कहा जा सकता कि हमें आने वाले समय में कितने Hospital और बनाने पड़ेंगे, कितने आईसीयू बेड की ज़रूरत पड़ेगी, कितने नॉर्मल बेड की ज़रूरत पड़ेगी, कितने वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ेगी और कितनी नॉर्मल ऑक्सीजन मशीन की ज़रूरत पड़ेगी। अभी ये भी कोई नहीं बता पा रहा है कि कोरोना वायरस किस स्पीड से बढ़ेगा, कितनी तेज़ी से बढ़ेगा, कितनी तेज़ी से फैलता जाएगा, लॉकडाउन जैसे ही खुलेगा लोग किस तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करेंगे, नहीं करेंगे, किस तरीके से करेंगे। जितना लोग इस चीज़ को, सोशल डिस्टेंसिंग को, मास्क पहनने को नज़रअंदाज करेंगे, उतनी ही तेज़ी से देश में कोरोना वायरस फैलता जाएगा। तो आज ये कहना बहुत मुश्किल है इंडिया को, इंडिया को देखते हुए कि कल कोरोना वायरस यहाँ पे कितनी तेज़ी से फैलेगा, ये महामारी कितने लोगों की इंडिया में जान ले सकती है। यहाँ तक कि ये भी नहीं कहा जा सकता कि इसका पीक कब आएगा, पीक आएगा तो पीक क्या होगा। हर एक्सपर्ट अपने अपने आंकड़ों के हिसाब से अपने अपने कुछ वेरिएबल चुन के कुछ कुछ ग्राफ ज़रूर बता रहा है, लेकिन कोई भी एक सटीक चीज़ नहीं बता रहा है कि भारत में यही होगा, इस तरीके से होगा और ये पीक होगा। तो अगर इन सब चीज़ों को देखते हुए अगर हम प्राइवेट और Public Hospital के वेंटिलेटर, बेड और ये सब भी मिला दें तो हमें इसको भी कई गुना मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, हमें उतने Hospital बेड के उतने वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ेगी। अभी जितने हैं उससे कई गुना और चाहिए होंगे, क्योंकि एक तरीके से देखें तो अभी हमारे पास जितने वेंटिलेटर थे या जितने हमारे पास Hospital बेड थे, वो सब तो अभी की आवश्यकताओं के हिसाब से, अभी की ज़रूरत के हिसाब से काम में आ रहे थे। लोगों को कोरोना वायरस तो आज हुआ है, उससे पहले कई और बीमारियां चल रही थी, कई कुछ एक्सीडेंट होते थे, कई और दिक्कतें आती थी। तो उन सब चीज़ों की कैपेसिटी के हिसाब से, उन सब चीज़ों को देखते हुए अभी तक अस्पतालों में बेड थे, वेंटिलेटर थे और वो वो उन्हीं सब चीज़ों के काम में आ रहे थे। अब अचानक से देश में, दुनिया में महामारी फैली, तो अब उसके लिए हमें एक अलग पैरेलल सिस्टम बनाना पड़ेगा, क्योंकि अगर यही वेंटिलेटर और यही बेड कोरोना वायरस के काम में आएंगे तो जिन लोगों को कैंसर है, डायबिटीज़ है या और कोई दिक्कतों से लोग जूझ रहे हैं, वो कहाँ जाएंगे? उनके लिए अस्पताल, उनके लिए पलंग और उनके लिए वेंटिलेटर की पूर्ति कैसे होगी? तो इसलिए अभी हमारे पास जितने हैं, हमें उससे कई गुना ज़्यादा और की ज़रूरत है। और अच्छा यही होगा कि और जो हम बनाएं, आगे इसको मल्टीप्लाई करें, वो प्राइवेट ना हो के सरकारी हो, ताकि आगे कोई इस तरीके से भगे ना। वहीं अगर अब हम Rural और Urban एरिया को कंपेयर करें, उन दोनों के health care system को कंपेयर करें, तो हमें पता चलेगा कि भारत में Rural और Urban एरिया में कितनी ज़्यादा health care में disparity है। देश की 70% आबादी गांव में रहती है, लेकिन वहाँ पे सिर्फ 34% देश में जितने Hospital के बेड हैं उसके सिर्फ 34% गांव में है। और देश की 30% आबादी जहाँ रहती है, यानी कि शहर, वहाँ पे 66% Hospital beds हैं देश के कुल टोटल में से। यानी क्या रेशो है गांव और शहर में? टू इस टू वन का। शहर में जहाँ दो पलंग है, वहीं गांव में एक पलंग है। 66% देश के Hospital के पलंग शहरों में है और 34% गांव में, और आबादी इसकी जस्ट उल्टी, 70% गांव में और 30% शहरों में। तो हम देख सकते हैं कि किस तरह की disparity है। इस disparity को देखते हुए अभी थोड़े टाइम पहले महाराष्ट्र सरकार ने एक कोटा भी जारी करा था कि जो डॉक्टर्स गांव में जाने को तैयार है, गांव में जाके लोगों की ठीक करने को तैयार है, उनका इलाज करने को तैयार है, उनके लिए 10% कोटा अलग से। क्योंकि गांव में कई जगह ऐसा होता है कि कहीं लोग डॉक्टर जाने को तैयार नहीं, तो इन सब चीज़ों के चलते शहरों और गांव में disparity बढ़ गई है। तो वहाँ पे इसको फैलने का खतरा सबसे ज़्यादा है। 2007 की मध्य प्रदेश की एक स्टडी बताती है कि वहाँ के Rural और Urban एरिया में कितना अंतर है। वहाँ पे 8000 लोगों पे, अगर हम गांव की बात करें तो 8000 लोगों पे एक डॉक्टर है गांव में, और वहीं अगर हम शहर की बात करें तो वहाँ की सिटीज़ में 800 लोगों पे एक डॉक्टर है, यानी कि 10 गुना का अंतर। एक डॉक्टर 800 जनों में शहरों पे और एक डॉक्टर 8000 जनों पे गांव में। तो Hospital बेड में कुछ राज्य तो बहुत ज़्यादा ही पीछे हैं, कुछ स्टेट्स तो बहुत ज़्यादा ही पीछे हैं। अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार में हज़ार लोगों पे 0.11 बेड है, यानी कि 10,000 लोगों पे Hospital में सिर्फ एक पलंग। तो इस तरीके की कुछ हालत है बिहार। अगर हम देश के अलग-अलग स्टेट्स की बात करें तो कहीं पे 2 बेड हैं, कहीं 1.5 बेड हैं पर हज़ार की पॉपुलेशन के हिसाब से।
अब अगर हम इसको किसी और देश से कंपेयर करें कि हमारी सरकार कितना खर्चा करती है health care system पे, तो अगर हम फ्रांस की बात करें तो फ्रांस में अगर आपको कुछ होता है, आप बीमार होते हो, आपको कोई भी दिक्कत आती है, तो सत्तर परसेंट खर्चा सरकार आपको वापस दे देती है, आपके अकाउंट में पैसे वापस आ जाते हैं। ये तब अगर आप किसी छोटी बीमारी से जूझ रहे हैं तो। लेकिन अगर कोई लॉन्ग टर्म बीमारी है, जैसे कि कैंसर हो गया, डायबिटीज़ हो गया, लंबी चलने वाली बीमारी है, तो वहाँ की सरकार सौ परसेंट तक पैसे आपके को रिफंड कर देती है, आपके अकाउंट में पैसे वापस आ जाते हैं। अब अप फ्रंट आपको पेमेंट करना पड़ता है, जब आप दिखाने जाओगे तब आपको पेमेंट करना पड़ेगा, लेकिन वहाँ पे आपको बाद में वहाँ की सरकार आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर देगी। ऐसे अगर हम इंश्योरेंस की बात करें तो वहाँ पर ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पे इंश्योरेंस कंपलसरी है, वहाँ सभी लोगों को इंश्योरेंस करवाना पड़ता है, health care insurance. वहीं अगर भारत की बात करें तो अभी हमारे यहाँ सिर्फ बीस परसेंट के आसपास ऐसे लोग हैं जिनका health care insurance है। वो भी मैक्सिमम कुछ ऐसा है कि छोटी बीमारियों पे वो काम नहीं करता, बड़ी बीमारियों पे काम करता है। कुछ ऐसे हैं जो बड़ी बीमारियों पे काम नहीं करते। तो हमारे यहाँ ढंग से बीस परसेंट भी जो health insurance है वो भी काम नहीं करता। वहीं वहाँ पे सौ परसेंट health insurance है। हमारे यहाँ पे भारत में जो भी टोटल खर्चा होता है health care पे लोगों का साल भर में, उसमें से सिर्फ बीस परसेंट खर्चा ही पब्लिक फाइनेंस है। टोटल health care पे खर्चा जो होता है उसमें से अस्सी परसेंट खर्चा लोगों की जेब से जाता है। हमारे देश में लोग हेल्थ टूरिज्म के लिए ज़रूर आते हैं, बाहर से कई लोग अपना इलाज करवाने हमारे देश में ज़रूर आते हैं, लेकिन वो उन कुछ प्राइवेट अस्पतालों में आते हैं जो हमारे ही देश के लोग अफोर्ड नहीं कर पाते। शायद बाहर के कई देशों में के हिसाब से हमारे यहाँ मेडिकल की क्वालिटी उन प्राइवेट अस्पतालों में अच्छी है, लेकिन हमारे देश के सत्तर परसेंट लोग जो गांव में रहते हैं और मैक्सिमम लोग जो शहर में रहते हैं वो भी उन बड़े प्राइवेट अस्पतालों में जाके इलाज नहीं करवा सकते। और सरकारी की हालत तो आप जानते ही हैं। तो अब हमें हमारे अभी फ़िलहाल जो सरकार काम कर रही है वो है PPP model, public private partnership के अस्पताल के मॉडल। अब हमें वैसे अस्पताल वैसे हॉस्पिटल नहीं चाहिए। जो कोरोना वायरस ने हमें दिखाया, जो दृश्य दिखाया, हमें अब उससे समझ में आ गया कि health care system कितनी इंपॉर्टेंट है इस देश के लिए, कितनी ज़रूरी है। हमें वही अस्पताल चाहिए जो सरकारी हो, मुफ्त में इलाज करे, जहाँ मैक्सिमम लोग जा सकें और वो इस तरीके से बने हो कि वहाँ की क्वालिटी मेंटेन हो रही हो, मैनेजमेंट दुरुस्त हो। फिर भी हम अगर कुछ स्टेट का एग्जाम्पल लें तो दिल्ली स्टेट, वहाँ पे जो भी मोहल्ला क्लिनिक चल रहे हैं वो फिर भी काफ़ी सक्सेसफुल है। तो अगर आप चाहते हैं कि हम एक मोहल्ला क्लिनिक पर भी video बनाएं तो हम उस पर भी video बनाएंगे, आपको बताएंगे कि मोहल्ला क्लिनिक कितने इफेक्टिव हैं। हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं क्या आप उस पर video देखना चाहते हैं या नहीं। फ़िलहाल तो हमें कोरोना वायरस से जंग जीतनी है और उससे जंग जीतने के लिए हमें हमारे health care system को और मजबूत करना पड़ेगा। दिन ब दिन कई कंपनियां अभी हमारे देश के लिए वेंटिलेटर बना रही है, जैसे महिंद्रा एंड महिंद्रा हो गया, ब्रेक्स इंक्लूसिव एक कंपनी है वो भी हमारे देश के लिए वेंटिलेटर बना रही है।
तो इस तरीके से कई कई कंपनीज वेंटिलेटर बनाने का काम कर रही है, कई ने अभी पीपीई किट का काम चालू कर दिया है ताकि इस महामारी से हम बाहर निकल सके सके। लेकिन महामारी से तो शायद आज नहीं तो कल दो साल बाद हम बाहर निकल ही जाएंगे। उसे निकलने के बाद health care system हमारे देश का कितना मजबूत है वही हमारे देश को आगे ले जाएगा। तो यही सरकार से विनती है कि हमारे देश health care पे जोर दे। जीडीपी का जो टोटल खर्चा जो सरकार करती है वो करीबन आज तक एक परसेंट है, उसको बढ़ाए और हमारे को एक अच्छा है, देश में एक अच्छा health care system मिले। इसी के साथ अगर आपको ये इन्फॉर्मेटिव video अच्छा लगा हो तो इस video को लाइक कर दें। ऐसे ही और video देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, धन्यवाद।